कितना खूबसूरत लग रहा है ना, बिल्कुल गुलाब के जैसा। ये है gulab pitha, या आप इसको स्वीट रोज़ भी बोल सकते हैं। ये जितना डिफ़िकल्ट दिख दिख रहा है उतना ही इसे बनाना बहुत आसान है और ये खाने में भी बहुत अच्छा लगता है, बहुत टेस्टी लगता है, बहुत ही अच्छी ये स्वीट डिश है। तो आप देख सकते हैं ये कितना खूबसूरत लग रहा है, कितना अच्छा दिख रहा है और बनाना भी बहुत सिंपल है, बहुत आसान है। तो चलिए इसी की रेसिपी आज मैं आप लोग के साथ शेयर करती हूँ, gulab pitha बनाना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो welcome to my channel friends, कैसे हैं आप सब। तो यहाँ पर देखिए मैंने गैस पे एक कढ़ाई चढ़ा दिया है, उसमें इस कप से मैंने एक कप दूध लिया है। दूध को हमें थोड़ा, दूध जब गर्म हो जाए तब उसमें हम एक चुटकी से थोड़ा सा ज़्यादा नमक डाल देंगे और उसके बाद एक छोटा चम्मच, दो चम्मच के करीब छोटा चम्मच से चीनी डाल देंगे। मीठी चीज़ में थोड़ी सी नमक पड़ जाए तो टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। तो सबको मिला लेंगे और उसके बाद हम इसमें डेढ़ चम्मच के करीब छोटे चम्मच से हम इसमें शुद्ध घी मिला देंगे, डाल देंगे और, और उसके बाद सबको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। एकदम बढ़िया से मिक्स कर लेना है। और अब इसमें हम जिस कप से मैंने दूध लिया था उस कप से थोड़ा सा कम मैंने इसे मैदा लिया है और पूरा मैदा हमें इसमें धीरे धीरे करके डाल देना है और इसको अच्छे से मिला लेना है। पूरा मैदा दूध को अच्छे से इसमें हमें मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद हम इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरह से ये मिक्स हो जाएगा। तो हम बाउल में निकालने के बाद इसको थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे अच्छे से और जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा तब उसको हम थोड़ा सा हल्का हल्का गर्म रहे तभी इसके इसको हम हाथों से मल लेंगे। थोड़ा थोड़ा हाथ में तेल लगा के बहुत ही अच्छा एक सॉफ्ट डो हमको हमें इसको तैयार कर लेना है। तो यहाँ देखिए अब ये हो चुका है। तो अब, अब हम इसको ढक के एक गीले कपड़े से इसको ढक के हम कम से कम दस मिनट तक के लिए रख देंगे। तो यहाँ दस मिनट हो गया है। अब मैं इसको खोल के देख रही हूँ। यहाँ देखिए मैंने गीले कपड़े से इसको ढक के रख दिया था। तो अब दस मिनट हो चुके हैं। तो अब मैं इसको वापस से फिर से इसमें हाथ मार दूंगी अच्छे से और सॉफ्ट कर लूँगी इसको मिला करके हल्के हल्के हाथों से इसको। और आपको लग रहा है कि थोड़ा ऑयल लगाना है तो हाथ में थोड़ा सा ऑयल लगा के भी इसको अच्छे से मिक्स कर सकते हैं इस तरीके से।
और इसके बाद मैंने एक चकला ले लिया है और इसके बाद इसमें हम इसको ऐसे लंबा लंबा कर लेंगे और हम इसके पीसेस कर लेंगे, डिवाइड कर लेंगे। यहाँ देखिए इस तरीके से, और चाकू की सहायता से हम इसको कट कट करके डिवाइड कर लेंगे। और उसके बाद चकले में हम अच्छे से पूरा ऑयल लगा देंगे। आप बेलन में भी लगा लीजिए और एक पार्ट लेके हल्के हाथों से इसे हमें बेलना है। ये देखिए बेलने के बाद मैंने एक गिलास से ये सर्कल कट कर लिया है और हमें तीन सर्कल चाहिए gulab pitha बनाने के लिए। ये इस तरीके से हम तीन तीन का सेट बना लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने सब बना के रख लिया है, तीन तीन का सेट। यहाँ देखिए यहाँ मैंने बना के रख लिया है। और लास्ट वाला जो पोर्शन पोर्शन बचा था उसको मैंने इस तरह से बेल लिया है पतला और उसको कट कर लेंगे, जिससे कि हम गुलाब का सेंटर बनाएंगे। तो इसको बस अब चाकू की सहायता से हमें इसको रेक्टेंगल के शेप में इसको हमको कट कर लेना है। तो इस तरीके से देखिए एक पीस मैंने निकाला है और बस इसको कुछ नहीं करना है, हमें इसको इस तरीके से रोल कर लेना है। ये देखिए इस तरह से हमें इसको घुमा के और दबा के एक रोल बना लेना है और इसको नीचे से भी हम दबा देंगे। अगर हमें इस, ये थोड़ा सा ज़्यादा लंबा दिख रहा है बीच का सेंटर, तो हम इसको चाकू की सहायता से थोड़ा सा नीचे से कट कर लेंगे। ये हमें थोड़ा सा बड़ा दिखा तो हम इसको कट करके उसका आधा पार्ट निकाल कर साइड में रख लेंगे। तो यहाँ देखिए बीच का सेंटर बन के बिल्कुल तैयार हो चुका है। इस तरीके से हमें चाहिए। तो अब चलिए गुलाब बनाते हैं। तो यहाँ तो मैं तीन का सेट ली हुई हूँ और इसको क्या करना है, बस अब हमें एक उंगली से इसको बीच में हमें इसे होल करना है। आप उंगली से इसे बीच में ऐसे करके अच्छे से आप इसमें होल कर लीजिए और जब ये होल हो जाएगा तो हम फिर से चाकू लेंगे और चाकू की सहायता से हम तीन कट लगाएंगे, लेकिन होल से थोड़ा सा दूरी में, एकदम होल से नहीं, थोड़ा सा दूरी में। इस तरीके से हम यहाँ देखिए ये दूसरा कट लगा रही हूँ और सिर्फ सेम इसी से नाप करके बराबर बराबर होना चाहिए। ये मैंने तीसरा कट भी लगा लिया। ये देखिए हो चुका।
तीन कट लगा लिया है मैंने। और अब ये जो सेंटर है लिया बनाया था मैंने, इसको हमें अब बीच में इसको फिक्स कर देना है। अच्छे से हमें इसको दबा देना है, जिससे कि ये बाद में तेल में जाने के बाद ये फिर निकले नहीं या फिर ऐसे भी ये निकल ना जाए। तो सेंटर में इसको अच्छे से फिक्स कर लेंगे, दबा देंगे एकदम बढ़िया से। और अब क्या करना है, अब जो ये तीन का सेट मैंने बनाया था उसमें से एक ऊपर का निकालेंगे हम, देखिए इस तरीके से। और क्या करना है, उससे ले करके ये जो सेंटर है इसको इसके बीच में हमें इसको चिपका देना है। इस तरीके से ला करके इसे हमें बीच में ऐसे चिपका देना है बस। दोनों तरफ से हम इसको अच्छे से दबा देंगे। और फिर दूसरे साइड से सेम वही प्रोसेस करना है। इसको भी हम ऐसे उठाएंगे आराम से, क्योंकि मैदा है थोड़ा चिपक भी जाता है और थोड़ा श्रिंक भी करता है। आप जितना पूरी बेलोगे ना उससे थोड़ा ये छोटा ही हो जाता है, क्योंकि मैदा है, आप जितना बेलोगे उतना फिर आप उसको उठाते हो तो इसका साइज़ थोड़ा छोटा हो ही जाता है। तो हम इसको थोड़ा सा हल्का सा प्रेस करके खींच भी सकते हैं। ये देखिए हल्का सा दबा के, और इसको हम बस सेम इसी तरह से हमें चिपका देना है दोनों साइड से। एक सेट हो गया। अब सेम उसी तरह दोबारा भी हमें ऐसे ही करते जाना है। अगर आपको लगेगा कि नीचे का पोर्शन छोटा हो रहा है तो हम हल्के हाथों से उसे खींच सकते हैं आराम से। इसे इस तरीके से हमें चारों तरफ से दबाते जाना है। और देखिए बनते जा रहा है ना गुलाब का पंखुड़ी, इसका बनते जा रहा है, पेटल्स बनते जा रहे हैं इसके। ये देखिए कितना अच्छा बन रहा है। तो बस हमें इसी तरह इसको बनाते जाना है, इस तरीके से दबा दबा कर। तो यहाँ देखिए ये पूरा मैंने बना लिया एकदम बढ़िया से। बाद में उठा के उसके हम थोड़े से हम इसको गुलाब का शेप देने के लिए थोड़े थोड़े इसके पंखुड़ी को हम ऐसे फैला भी सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से आप फैला दीजिए। तो बिल्कुल देखिए एकदम गुलाब का शेप आ गया ना, कितना अच्छा दिख रहा है, कितना खूबसूरत दिख रहा है ये। ये देखिए इस तरीके से हम इसको, इसकी पंखुड़ी को इस तरह से हम फैला सकते हैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं होती है। ये देखिए इस तरीके से। तो ये देखिए बन के तैयार हो गया, कितना अच्छा दिख रहा है।
यहाँ देखिए एक और मैं आप लोग को दिखा रही हूँ एकदम नज़दीक से बना के, थोड़े से फास्ट फॉरवर्ड में। तो किस तरीके से हमें गुलाब बनानी है तो यहाँ देखिए। और ये बनाना मुझे बहुत अच्छा लगता है, सबसे इंटरेस्टिंग मुझे यही लगता है जब ये हमें बनाना होता है, गुलाब का पेटल्स बनाने होते हैं, तो ये वाला मुझे प्रोसेस करना बहुत अच्छा लगता है। आराम से आप इसको बनाते जाओ और बहुत ही खूबसूरत बनकर एकदम गुलाब तैयार हो जाता है। ये देखिए इस तरीके से कोई दिक्कत नहीं होती है, बहुत ही आराम से बन जाता है और बहुत सुंदर लगता है देखने में। ये देखिए बन के तैयार हो चुका, बिल्कुल गुलाब के जैसा दिख रहा है। आप चाहें तो इसमें कोई कलर देके अलग-अलग कलर का भी बना सकते हैं, वाइट, येलो, पिंक, जैसा भी आप चाहें इसमें कलर भी मिलाकर आप इसमें बना सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने सारे बना के तैयार कर लिए और चलिए अब इसको फ्राई करते हैं। तो यहाँ मैंने कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है। एक छोटे से आटे की गोली डाल के मैं देख ली कि तेल कितना गरम हुआ है, तो ये एकदम बराबर है तलने के लिए। तो अब हम इसमें एक-एक गुलाब डालकर इसको हम फ्राई कर लेंगे अच्छे से। तो यहाँ देखिए, तो यहाँ देखिए कितना सुंदर दिख रहा है। अब इसको डाल के मैं अच्छे से फ्राई कर लेती हूँ। पहले आगे के साइड में इसको हम करेंगे और यहाँ पर मैं चाशनी की भी तैयारी कर रही हूँ। दो कप चीनी और एक कप पानी डाल के मैं चाशनी भी तैयार कर ले रही हूँ। और यहाँ देखिए ये तल रही हूँ, इसको ऊपर से हम ऐसे पलटे से इसमें ऊपर से भी तेल, गरम तेल डालते जाएंगे कि उसके पेटल में भी अंदर तक तेल चला जाए, अंदर से भी वो अच्छे से पक जाए। उसके बाद इसको हम पलट के भी तल लेंगे। और ये हो चुका है तो मैं एक निकाल रही हूँ, एक दूसरा मैंने डाल दिया है। और इसको हम सीधे डायरेक्ट उल्टा करके ही निकालेंगे, जैसे कि जो भी तेल होंगे उसमें वो निकल जाएंगे। तो इसको हम सीधे टिश्यू पेपर पर निकाल लेंगे और उल्टा करके ही इससे हम रखेंगे क्योंकि जो भी एक्सेस तेल होंगे सारे निकल जाएंगे। यहाँ देखिए, और इसी तरीके से बाकी सब भी तल लेंगे हम आराम से। और इसके बाद अब हम चाशनी में डाल देंगे और चाशनी भी थोड़ा गर्म रहना चाहिए, एकदम ठंडा चाशनी नहीं चाहिए, गरम गरम ही चाशनी भी चाहिए। तो यहाँ देखिए एक एक करके मैं इसमें डालती जा रही हूँ और फ्राई करते जा रही हूँ। तो यहाँ देखिए बन के तैयार हो चुका है gulab pitha या स्वीट गुलाब, आप जो बोलिए। ये देखिए कितना खूबसूरत दिख रहा है। जस्ट मैंने अभी चाशनी से निकाला है आप लोग को दिखाने के लिए। ये देखिए कितना अच्छा दिख रहा है, कितना खूबसूरत दिख रहा है और बनाना भी कितना आसान है ना। तो आप लोग भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। जितना ये देखने में मुश्किल लगता है उतना ही बनाना आसान और बहुत इंटरेस्टिंग लगता है, बनाने में भी बहुत मज़ा आता है।
तो फ्रेंड्स, आज का ये मेरा वीडियो आप लोग को कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। ये रेसिपी कैसी लगी आप लोग को ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और शेयर करिएगा। तो फिर मिलते हैं हम एक नए वीडियो में, तब तक बने रहिएगा मेरे साथ। Bye bye, take care, good day.